दोस्तों त्युहारों का सीजन आ रहा है और ऐसे के अंदर आपकी खुशी डबल हो जाएगी अगर आपको इन नई गाड़ी लेकर के अपने घर के अंदर आते हैं लेकिन आपकी खुशी कम ना हो इस वज़े से आपके लिए परफेक्ट हम लोग गाड़ियां लेकर के आए हैं अगर पांच लाग से लेकर के आठ लाग तक के अंदर आए पर इन गाड़ियों को चूज करते हो तो आपको कोई भी आगे भी दिखकर परेशानी नहीं आएगी इससे पहले कि मैं आपको यह सभी गाड़ियां बताओ उससे पहले मैं बता दूँ कि मारुत्ती वास्ताओ के अंदर जो दूसरे मैनिफेक्ट्र है उनसे दो कदम आगे है उसने पूरी तयारी कर ली त्योहारों के सीजन का जो है पूरा पायदा उठाने के लिए क्योंकि उन्होंने 10 गाड़ियों में से अपनी साब गाड़ियां B6 के अंदर दे रखे है तो सबसे पहले बहुनित का डिसक्रिशन करेंगे G5 इन के बारे में बात करेंगे अगर आपको क्षासियत के बारे में तो आप लोग को अच्छी तरह से पता ही है ये गाड़ी अच्छा माइलेस देती है मिंट्चेनिंस कम है और रिसेल इस गाड़ी की बहुत अच्छी है और इंसए लिस गाड़ी का का užच्छा लगता है तो इसका भी आपको same benefit मिलेंगे, आपको गाड़ी की mileage काफी अच्छी मिलेगी, आपको maintenance wise कोई परिशानी नहीं होगी, जो resell करने जाएंगे तो आपको price भी अच्छी मिल जाएंगे, और parts दगरा की availability भी आपको अच्छी मिलेगी, साथ की साथ आपको जो Nexa की services हैं, उनका भ तो हमारे लिस्ट में अब अगली गाड़ी है, Hyundai के तरफ से, वो है Grand I10 Nios, जो की अभी-अभी market में आई है, काफी अच्छे exterior के साथ और साथ के साथ, उसमें BS6 in Germany मिलता है, और खासियत की बात करें, spacious है वो गाड़ी, fresh look आपको मिलेगा, और एक अच्छा package है वो totally आप कह सक अगली गाड़ी की बात करते हैं, तो यह हमारे दिल्ली के CMK जरिवाल की फेवरेट गाड़ी में से एक रही हुई है, हाला कि अब थोड़ी सी बड़ी और चोड़ी होगी है, मतलब मैं बात कर रहा हूं, वेगनार की, तो इसको एक हमेशा ही एक family car की तरीके से पेश करा है मारुत्ती ने, जो कि कही न गई वो है भी, क्योंकि काफी इसमें आप आज के दिन स्पेस भी हो गया है, लंबी चोड़ी headroom और legroom में तो पहले भी कोई परिशानी नहीं थी, और साथ की साथ इसको अब 1.2 लिटर का engine भी मिल गया है, वे शिक्स नॉम्त को पूरा करती है ये गाड़ी definitely एक वर्थ जो है वो निकल करके सामने आती है, अगर आप गाड़ी को आराम से चलाते हैं तो, अगर दुनिया swift लेने मारुत्ती के अरेना सोरो मक्य अंदर जाती है और लेके आती है वेगनार बाहर के तरफ क्योंकि ये गाड़ी उन्हें पसंद आ जाती है, देखो ना, BS6 गाड़ियां निकालने का मारुत्ती के कितना फायदा हो रहा है कि लगबद 5 गाड़ियों में से जो है, चार गाड़ियां उन्हीं की है, जी हाँ, जोती है, इगनिस, इगनिस को भी एक बहतरीन पैकेज के तोर पर आपके सामने पेश किया गया है, मारुत्त आपको चलाने के अंदर, उसके अंदर बैठना, उतरना, 110 गा उसके अंदर मिलता आपको ग्राउंड क्लेंस, वो आपको काफी शांदार चीज़ें लगेंगी दोस्तों, तो अभी त्योहारों का सीजन शुरू नहीं हुआ है, और त्योहारों के सीजन शुरू होते होते, अभी 30 तारिको मारुती का एक बहुत ही स्ट्रॉंग प्रोड़क्त मार्केट में आने वाला है, उसका नाम है एस्प्रेसो, एस्प्रेसो सीरियसली एक छोटा पैकेट और बड़ा धमाका हो सकता है यहां पर, उपर आई बटन के अंदर जो लिंक आ रहा होगा आप उसका पूरा वीडियो यहां पर देख सकते हैं, तो यह तो थी, दोस्तों, बीएस सिक्स अगर आपको खास दोर पर पसंद है गाडियां, तो हाला कि पेट्रोल अगर आप गाडियां लेते हैं, तो इतना बहुत जादा फरक नहीं बड़ेगा, बीएस सिक्स और बीएस फोर के अ आपको हार एक वेरियंट में, हार एक मोडल में, जी हां, और फोर्ड की अगर हम बात करते हैं, तो फोर्ड की तरफ से भी फीगो या फ्री स्टाइल जो है, वो एक बहतरीन प्रोडेक्ट है, उनका बहुत ही बड़िया, लेकिन एक दिक्कत यह है कि वो बीएस सिक्स के अं जो कि आपको आगे भी टैंशन फिरी रखेंगी, बेजी जक इन गाडियों को खरीद सकते हैं, तो फैला ये इस वीडियो को ताकि उन लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके, जो भी गाडियां लेने के इस क्योहार के अंदर भिच्छुक हैं, ताकि उनका डिसीजन गलत हो, बिलकुल, इसी मेसेज के साथ कि अगर आप फोर विलर चलाते हैं, तो सीट बेल जरूर डालियो, अगर टू विलर चलाते हैं, तो हेलमेट जरूर पहनना दोस्त, ओके, जैहिन, जैभारत, भारत मता कीजए, और हैपी रिवाली एडवान्स में,